दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, पड़ताल दुनिया भर की। देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया, जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। नमस्कार, पड़ताल दुनिया भर की में आपका स्वागत है। 2021 में अगर अंतर्राष्ट्रीय मानचित्र पे देखिए तो सबसे बड़ी खबर जो शुरू से लेकर अंत तक यानी दिसंबर तक जिस पर सबकी निगाह बनी रही वह है अफ़ग़ानिस्तान। अफ़ग़ानिस्तान में जिस तरह से 20 साल का पूरा का पूरा अमरीकी जो कब्जा था, जो शासन था, जिसे माना जा रहा था कि उसे हिलाया नहीं जा सकता, उसे जिस तरह से तख्ता पलट किया गया, taliban की सरकार बनी, उसने सबका ध्यान इस ओर दिलाया कि कभी भी केंद्र को, जो सत्ता का केंद्र है, उसे जो एक ढंग से देखा जाता है, यह माना जाता है कि यह इतनी अचूक सत्ता है कि इसे चैलेंज नहीं किया जा सकता। अफ़ग़ानिस्तान ने america को यूँ कहिए कि घुटने पर बैठने पे मजबूर किया। जिस तरह से वहाँ से लोग भागे, अमरीकी सेना भागी, जब वो लोग आए थे तब समूह में आए, जब गए तो अकेले गए। इस पर चर्चा करनी बहुत ज़रूरी है जब हम साल के अंत में देखते हैं पूरे मानचित्र को। प्रबीर, हम आपसे जानना चाहेंगे कि ये जो पूरा घटनाक्रम है, विश्व का मानचित्र, सारा ध्यान दुनिया के उस हिस्से पर आया जिसके बारे में हो रहा था कि ये तो सेटल है मामला, यहाँ पे कुछ तब्दीली नहीं हो सकती। ये जो तब्दीली 2021 में हुई है, इसका क्या असर है, कहानी किस तरह से देखी जाए 2021 के अंत में?
देखिए, अफ़ग़ानिस्तान से वो निकलेंगे, america चली जाएगी तो बहुत साल से कह रहे हैं, पर उनका ख्वाहिश ये था कि जीत के जाएंगे, कुछ नया मुल्क बना देंगे जो हमारे पूरी तरह से हमारे नियंत्रण में होगा और हम साबित कर देंगे दुनिया के सामने किसी भी मुल्क हमारे सामने टिक नहीं सकता, उसको सत्ता पलट के देश को पलट सकते हैं और उसकी उसकी राजनीति भी पलट सकते हैं। तो ये जो इनकी ख्वाहिश थी ये पूरा नहीं हुआ। सिर्फ इतना ही नहीं, एक दुनिया के सामने जो एक एक चैलेंज था एक रूप में कि एक एक देश है जो दुनिया को चलाता है, सबसे बड़ा मुल्क है पावर के हिसाब से, जिसे कहते हैं सोल हेजेमॉन, दुनिया का सोल हेजेमॉन america है।
हम्म। एक छत्र शासन करने वाला या का जिसका बोलबाला है, हाँ
शासन कहिए, ये कंट्रोल कंट्रोल करिए, दुनिया को वही कंट्रोल करता है, उसका दुनिया के बागडोर उसके हाथ में है। ये जो एक चित्र था, बदलता तो रहा ही था, पिछले दशक से ही बदला बदलना शुरू हुआ है, ख़ास तौर से जब iraq में असफल हुए, syria में तख्ता पलटने की बशर अल असाद का कोशिश किया, वो फेल हुआ। तो धीरे धीरे वो छवि तो बदल रही थी, पर अफ़ग़ानिस्तान एक निर्णायक मेरे ख्याल से कदम है दुनिया में, जिससे ये निकल के आ रहा है कि america का वो जो एक छत छत्र छाया में दुनिया वो चला, सबको चलाता था, वो छत्र छाया देने का क्षमता america के पास अब नहीं रहा। बहुत सारे वजह हो सकते हैं उसके, उसमें मैं नहीं जा रहा हूँ इस वक्त, पर एक जो आपने कहा कि एक ऐसी मोड़ है दुनिया के लिए कि एक सोवियत यूनियन की पतन के बाद तीस साल इस अभी हुआ है, तो सोवियत यूनियन के पतन के बाद जो लगा था कि सिर्फ एक ही देश बचा जो कि दुनिया को कंट्रोल करेगा, यूनिपोलर वर्ल्ड हो गया है, वो बदला है।
यूनिपोलर हो गया, यूनिपोलर हो गई दुनिया।
और अब अगर रेखांकित करें कि कब वो बदलाव को हम स्वीकार कर सकते हैं, मेरे ख्याल से afghanistan है वो साबित कर दिया। एक ऐसा मुल्क जो पिछड़ा हुआ है, जिसके पास कुछ इस तरह का कुछ साधन नहीं है, तो वो लोग कह रहे हैं कि मध्ययुगीय है, सही भी है, बहुत सारे चीज़ वहाँ मध्ययुगीय आप कह सकते हैं, पर उनके सामने सबसे बड़ा सामरिक शक्ति दुनिया का वो घुटने टेके जो आप कह रहे हैं, कम से कम afghanistan का अंदर तो सही, और वहाँ से एक्चुअली भागे। आखिर का दृश्य अगर देखें तो वहाँ से उनको भागना पड़ा। तो ये जो दृश्य है दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा, मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ा चेंज का इंडिकेशन है। और दूसरी बात, america के लिए भी एक बात साबित हो जाता है कि दूसरे मुल्क में घुस के जो रेजिम चेंज के नाम पे कहते थे, iraq में उन्होंने कोशिश किया, afghanistan तो पहले की बात है, इसके बाद iraq में, syria में कोशिश किया।
जी, iraq पे गए।
तो ये जो लीबिया में पूरा देश को तहस नहस कर दिया, गद्दाफी को मारा और उसके शासन को पूरा पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया, तो वो जो एक चर, क्रम चल रहा था, किसी देश में घुस के हम तख्ता पलट के एक नया सरकार बना देंगे, घुस के तख्ता पलट तो तक तो कर लिया, पर उसके बाद बदलना ये america के लिए संभव नहीं हुआ। और उसका आखिरी जो बिंदु है वो है afghanistan, साफ देखने को मिल रहा है। तो दुनिया में कोरिलेशन ऑफ फोर्सेस को अगर देखें, मेरे ख्याल से afghanistan की जो ये पराजय है america के लिए, ये बहुत अहमियत रखी।
तो ये एक टर्निंग पॉइंट माना जा सकता है जो प्रेजेंट हिस्ट्री है और इंटरनेशनल रिलेशंस है।
मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट है, क्योंकि एक तरफ एक गरीब छोटा सा मुल्क और एक तरफ दुनिया के सबसे शक्तिशाली मुल्क जो कि पूरे फाइनेंशियल कंट्रोल अभी भी दुनिया के ऊपर रखा हुआ है, पर सामरिक शक्ति मिलिट्री पावर में जो उनको ध्वस्त करने की जो क्षमता है वो तो अभी भी है, किसी भी देश को ध्वस्त कर सकते हैं। पर यह साफ है कि जो कॉलोनियल पावर्स करते थे ध्वस्त करके और कुछ साम्राज्य बनाने की जो कोशिश कर सकते थे और करते थे, वो करने की क्षमता 20वीं सदी में नहीं किसी का था और वो साबित हो गया इस 21वीं सदी में शुरुआत में ही साबित हो गया कि वो कॉलोनियल चैप्टर जो है वो ख़त्म है। और america का जो ख्वाहिश था कि एक दूर हम नियो कॉलोनियल चैप्टर दोबारा से बना सकते हैं क्योंकि हम ही सिर्फ एक मुल्क बचे जो दुनिया को पूरा शासन इस तरह से कर सकता है, वो चीज़ ख़त्म होगी। तो इसीलिए आपका टर्निंग पॉइंट जो आप कह रही हैं बिल्कुल सही है।
जी। आ, अब हम चलते हैं ईरान की तरफ, क्योंकि लगातार दिखाई दे रहा है कि कुछ मुल्कों को केंद्र में रखकर एक दूसरे ढंग का युद्धोन्माद पैदा किया जा रहा है। कभी बोला जाता है तुम्हारे पास ये नहीं होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। इस समय जो ईरान पर दबाव बन रहा है और ख़ास तौर से अमेरिका जिस तरह से लंबे समय से उसको निशाने पे लिए हुए है और 2022 के मुहाने पर हम खड़े हैं, तो ये जो पूरा का पूरा क्रम दिखाई दे रहा है कि iraq के बाद जो ईरान को केंद्र में रखा गया है, उसकी मिसाइल को लेकर बातचीत है और पूरी तरह से एक चारों तरफ से उसे घेरने की तैयारी दिखाई दे रही है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, इसके पीछे की कहानी क्या है और मिसाइल वाला क्या मामला है सारा?
देखिए, तो सिर्फ साफ बात है कि जब ईरान के शाह को गिरा के जो शक्तियाँ जो इस वक्त ईरान पे हावी है वो आए थे सत्ता में, तब उन्होंने america को एक तरह से ह्यूमिलिएट किया था। उनके एम्बेसी के लोगों को काफ़ी दिन करीब करीब एम्बेसी में बंद रखा। तो उनको लगा कि ये ईरान जो हमारे साथ नया जो सरकार आया जो किया है, उनको एक सबक सिखानी पड़ेगी और वही सबक को सिखाने के लिए पिछले 40 साल से कोशिश करे जा रहे हैं। शाह उनका आदमी था तो उसको हटाना, जो उसको माफ़ नहीं किया, ख़ास तौर से जब इन्होंने america को एक हिसाब से पब्लिकली ह्यूमिलिएट किया कि उनको एम्बेसी को घेर लिया था और अल्टीमेटली उसको america को इस चीज़ का जो क्या कहते हैं सबक ईरान को सिखाने के लिए 40 साल उन्होंने लगा दिया है।
जी,
तो अब इस वक्त अगर आप देखें उनका, जब obama के साथ JCPOA 2014 में जब साइन हुआ था, तब ये था कि हम ईरान के साथ नॉर्मलाइज करेंगे। नॉर्मलाइज करने का मतलब ईरान के हम ऊपर जो प्रेशर थी, अब हाँ सैंक्शंस थे कि आप न्यूक्लियर वेपन शायद बना रहे हो चोरी छिपी, फलाना धमाका, सब कुछ आपका देखना चाहते हैं, सब कुछ खोल दीजिए हमारे लिए।
जो सैंक्शंस थे,
तो समझौता जब किया था, ईरान ने कहा ठीक है, हम अपना जो फिसाइल मटेरियल उनके पास था, काफ़ी था उनके उस वक्त, वो रशिया भेज दिया था, बाहर भेज दिया था, सेंट्रीफ्यूजेस को डिस्ट्रॉय कर दिया था, बहुत सारे उनको नाकाम सिर्फ नहीं किया था, बहुतों को वो कोल्ड स्टोरेज में रख दिया था, ये भी किया था। तो ये सब करने के बाद एक उनका रिएक्टर चलने वाला था, वो भी बंद कर दिया। ये सब करने के बाद उनका ये ख्याल था कि शायद हमारी अब america से इतने साल बाद नॉर्मलाइज हो जाएगी, हम एक नॉर्मल देश जैसा है उसको america मान लेगी, हम इन चीज़ों को मानते हैं तो वो हमारी फाइनेंशियल सैंक्शंस वगैरह हटा लेगी। तो फाइनेंशियल सैंक्शंस पूरी तरह से कभी हटा नहीं था उन पर, हटने की प्रक्रिया में था। trump आए, कहा ए बाबा गलत किया, इसराइल ने उनको उकसाया कि एक्चुअली ये बहुत अच्छा और भी चीज़ मिल सकता था अगर हम प्रेशर देते, पर obama ने नहीं दिया, इसीलिए एक गलत डील हुआ, तो trump उससे वॉकआउट कर गए। वॉकआउट करने के बाद इनके फिर फाइनेंशियल सैंक्शंस लगे और इन्होंने अपना न्यूक्लियर प्यूरिफिकेशन करना शुरू कर दिया। तो अब जो घड़ी पे ईरान है वो 2014 से और करीब है वो न्यूक्लियर बम बनाने के।
न्यूक्लियर बम बनाने के लिए
तो अगर वो उनका लक्ष्य था कि ईरान को घुटना टेक के ये सब बंद करा देंगे, नहीं हुआ। अभी अभी भी बाइडेन जब आए तब बातचीत करके जेसीपीओए को जल्दी फिर वापस लाते तो ये सब बातें नहीं होती, पर उन्होंने अभी भी शर्त लगाना शुरू किया कि हम ये तब करेंगे जब आप ये मान लोगे, वो मान लोगे। और ये कोई मुल्क जो जेसीपीओए इतना नेगोशिएशन के बाद एक ट्रीटी में बना, उसको तोड़ा america, अब फिर वहाँ वापस आने के लिए और कुछ उसके ऊपर शर्तें लगाएंगे, ये ईरान मंजूर नहीं कर सकता।
शर्तें लगा रहे हैं।
और वही उसने कहा कि ठीक है, आप ये कर दीजिए, अगर आप जेसीपीओए को सैंक्शंस हटा लेंगे हम वापस चले जाएंगे उस स्थिति पे, आप एक गारंटी दीजिए दोबारा आप यहाँ से हटेंगे नहीं।
हम्म।
तब america कहा कि भाई ठीक है, हम कैसे कह सकते हैं अगला प्रेसिडेंट क्या कहा। तो अब जो बातें आ रही है कि बाइडेन को उन्होंने कहा था कि ठीक है, आपके टर्म पे, आपके टर्म रहते हुए 2024 के लिए आप गारंटी दीजिए सैंक्शन सब वापस नहीं करेगा और सब सैंक्शन वापस कर लीजिए। तो वो भी बाइडेन ने स्वीकृति नहीं दी, उसको मानने से इनकार किया। तो ये जो स्थिति है, अब ईरान करीब पहुंच चुका है। अब उसके तुरुप के पत्ते अगर देखी जाए तो उनके हाथ पे ज़्यादा है। तो
न्यूक्लियर बम बनाने के ज़्यादा करीब जो यूरेनियम प्यूरिफिकेशन वाला मामला है
ये है। दूसरी बात, उनकी हार्डन फैसिलिटीज़ है, भूतल का काफ़ी नीचे जो है उन्होंने फैसिलिटीज़ बना रखी है। तो बाहर से बमबारी करके इसराइल के इस वक्त क्षमता नहीं है कि उन सबको डिस्ट्रॉय करे। तो इसीलिए वो वो लगातार america को उकसा रहा है कि आप इनको डिस्ट्रॉय करो, बमबारी करो। अब सवाल ये है कि जो करने में हिचकिचा क्यों रही है america कि उसके पास मिसाइल्स है ईरान के पास बड़े पैमाने पे, तो उन्होंने कह चुके हैं कि अगर ये करोगे तो आसपास जितने आपके मिलिट्री बेसेस है america की, बहुत सारे हैं वहाँ पे, सो सबको हम बमबारी करके हम उसको ख़त्म कर देंगे, आपके युद्ध जहाज़ जो है उसको भी ख़त्म कर देंगे। और ये परोक्ष खत ये जो है धमकी है कि इसराइल की जो फैसिलिटीज़ है, nuclear facilities, fertiliser, chemical facilities, उन पर भी हम बमबारी करेंगे तो इसराइल भी नहीं बचेगा, हम भी नहीं बचेगा तो इसराइल भी नहीं बचेगा। अब जो है इजरायली जो सीनियर ऑफिशियल्स है जो रिटायर कर चुके हैं, वो कह रहे हैं सबसे बड़ा हमारी स्ट्रेटेजिक बेवकूफ़ी थी कि हमने trump को उकसाया इस जेसीपीओए से निकलने के लिए। हमारे लिए जेसीपीओए बहुत अच्छा था, ईरान के ऊपर कम से कम अंकुश था, अब वो अंकुश नहीं रहा। ईरान न्यूक्लियर बॉम्ब अगर बना लिया, उसकी जो मिसाइल्स है इसराइल के लिए कुछ करने का नहीं है। तो एक छोटा सा विंडो है जिसके ज़रिए इस वक्त जो है हम क्या करें, उस पर हमला करें, खुद करने से खास फल नहीं निकलेगा। इसीलिए कह रहे हैं कि america हमला करे और ये प्रेशर इस वक्त ख़तरे की जो बनी हुई है इसीलिए है कि ये दो तीन चार महीना छः महीना है जिसके बीच वो ईरान को रोकने की कोशिश कर सकते। इसके बाद क्या कहते हाथ से निकल जाएगा।
मामला हाथ से निकल जाएगा, निकल जाएगा।
तो यही इस छः महीना जो है एक संकट की घड़ी है, क्योंकि इस वक्त
और जो मिसाइल की बात है तो हमें पूरा मैप में भी दिखाई देता है कि जो मिसाइल्स हैं ये तो आसपास के जो मुल्क हैं वहाँ पर भी मिसाइल्स बड़े पैमाने पर हैं।
तो ये जो मिसाइल्स को स्केल डाउन करने की बात कहते थे, अब देख लीजिए west asia और नॉर्थ अफ्रीका दोनों जगहों पर देख लीजिए कितने देशों के पास कितने मिसाइल्स हैं। और अगर ये देखेंगे तो इस इलाके में सिर्फ ईरान ही अपना मिसाइल्स को घेर देगा, हथियार घेर देगा और सब मिसाइल रखे रहेंगे, ये नामुमकिन है, कोई भी देश उसको मानेगा नहीं। ये america की बात नहीं है, ये तो आप कहते हो कि america ठीक है बहुत बड़ा मुल्क है, उसके पास तो हथियार बहुत ज़्यादा है, पर सऊदी अरेबिया है, उसके मिलिट्री एक्सपेंडिचर तो ईरान से तिगुना ज़्यादा है, छः गुना ज़्यादा है, छः गुना ज़्यादा है, हालांकि उनका पॉपुलेशन जो है इससे काफ़ी कम है।
जी। छः गुना करीब, छः गुना ज़्यादा। जी।
तो इस तरह से अगर गिनते जाए तो ईरान इस इलाके में भी यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, सब सऊदी अरेबिया का मिलिट्री एक्सपेंडिचर उनसे काफ़ी कम है।
ईरान की एक्सपेंडिचर।
जनसंख्या के मुताबिक अगर हम देखें।
जनसंख्या भी छोड़ भी दीजिए, सिर्फ एब्सोल्यूट टर्म्स भी इनका खर्चा काफ़ी कम है।
हाँ। हाँ, 20 मिलियन जी।
तो इसका तो आप देख सकते हैं आंकड़े जो है, तो उसको देखते हुए ईरान अपना सब कुछ घेर देगा, आत्मसमर्पण कर देगा।
जी।
अगर यही होता तो 40 साल पहले हो जाता, 20 साल पहले होता। आज ईरान अपने आप को ज़्यादा शक्तिशाली मानता है और अफ़ग़ानिस्तान को हालत देखते हुए इतना बड़ा मुल्क, ईरान काफ़ी बड़ा है, 80 मिलियन उसकी जनसंख्या है, उसको अगर अमेरिका इन्वेड करके उसको ख़त्म करना चाहे या पराजय पराजित करना चाहे, कंट्रोल करना चाहे, ऑक्यूपेशन करना चाहे, iraq में फेल किया, अफ़ग़ानिस्तान में फेल किया, syria में शासन परिवर्तन नहीं कर पाया। तो ये संभावना ईरान के लिए अमेरिका के सामने नहीं है कि वहाँ पर जाके वो कब्जा करे ईरान पे। अब अगर वो नहीं है तो क्या कर सकते? सिर्फ ईरान को ख़त्म कर सकते, डिस्ट्रॉय कर सकते। अगर वो करेंगे तो ईरान बता दिया हम औरों के लिए, सनम आपको भी, सनम आपको भी ले डूबेंगे।
कि हम बदला लेंगे। हम्म। अकेले नहीं जाएँगे, तुमको भी ले डूबे ले डूबेंगे।
तो ये जो है इसके बाद एक ऐसे स्थिति में है जिसको कहते हैं एक स्ट्रेटेजिक पॉइंट पे हम है, जैसे इधर जा सकते हैं उधर जा सकते हैं। और इसीलिए मैंने कहा कि ये छः महीना बड़ा ख़तरनाक है, क्योंकि इसके बाद इस पार उस पार हो जाएगा और ये क्राइसिस ये तो ख़त्म हो जाएगा, ये तो west asia को एकदम ख़त्म कर देगा। अगर वो ख़त्म होता है दुनिया के लिए बहुत भारी चैलेंज है। तेल आपके दुनिया में सबसे ज़्यादा यहीं से आती है, चाहे चीन हो, चाहे भारतवर्ष हो, चाहे यूरोप हो।
इसी इसी इलाके में है।
तो ये ख़त्म होना दुनिया के लिए बहुत बड़ा ख़तरनाक स्थिति पैदा करेगी। पर सवाल तो मेरा ये है कि दुनिया, मुझे लगता है, इसको दूर से देखना चाहता है, दर्शक के रूप में, इसमें खुद इंटरवीन करके किस तरह से इसको हल किया जाए, उसको हल करने का कोशिश किसी का नहीं है। सब देख रहे हैं हमारा इसमें क्या फ़ायदा, कितना नुकसान है। तो ये बेवकूफ़ी है दुनिया के लिए, क्योंकि अगर जंग होता है तो किसी का फ़ायदा भी नहीं होगा।
जी। जंग किसी के लिए भल, भली नहीं है। जी। तो मुझे लगता है कि 2021 की सबसे बड़ी सबक और सबसे बड़ी चुनौती जो 2022 के लिए 2021 सौंप रहा है वह यह है कि जंग का जो माहौल है या जंग के जो पक्षधर लोग हैं वह अपनी रणनीति लगातार चलाए जा रहे हैं। अफ़ग़ानिस्तान में हार के बाद भी वो कोशिश कर रहे हैं कि किसी न किसी तरह से तनाव बनाए रखा जाए। इधर कभी चीन को निशाने पे लेना, कभी रूस को, अफ़ग़ानिस्तान, ईरान, iraq सब है ही।
तो वो तो बहुत बड़ी बात है। ये तो अभी ईरान ही निशाने में है अफ़ग़ानिस्तान के बाद। यहाँ अफ़ग़ानिस्तान को हल नहीं कर पाए जंग से, ईरान, रशिया, चीन, ये तो बेवकूफ़ी वाली बात है।
जी जी।
पर हमारे लिए खतरा ये है कि ये अभी भी जो आप कह रहे हैं अफ़ग़ानिस्तान की सबक लगता है अंदरूनी अंदरूनी तरीके से वो आत्मसात नहीं हो, हृदयंगम नहीं हुआ उनको उनको दिल में नहीं बैठा कि हम हार चुके हैं, सबसे शक्तिशाली मुल्क तो है, दुनिया को हम डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, पर बनाने की क्षमता कहीं भी हमारे एक देश का नहीं है।
हजम नहीं हो पा रहा है, आत्मसात नहीं हुआ। <laughs> हम्म। जी जी,
अफ़ग़ानिस्तान, iraq, syria, लीबिया, सबकी सबकी उदाहरण हमारे सामने है, पर वही चीज़ जो है अभी भी उनके गले के तले
लीबिया, जी जी, उतर नहीं रही जी जी।
उतर नहीं रही है। ये खतरा है हमारे लिए।
तो मुझे लगता है कि हम यहीं से अगले साल में प्रवेश करते हैं इन तमाम चुनौतियों को, और मुझे लगता है कि तमाम दर्शकों के लिए भी अंतर्राष्ट्रीय मंच पर, अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति पर ये जो सारे सवाल हैं जलते हुए सुलगते हुए जो हमें और मानवता को सीधे-सीधे प्रभावित करते हैं, इन पर नज़र बनाए रखनी होगी, खुद इन्वॉल्व होना पड़ेगा। जिसे प्रबीर कह रहे हैं कि हम दूर से सिर्फ दर्शक नहीं बन सकते, बगल का घर जल रहा है तो वो आग हम तक भी पहुंचेगी ही। लिहाजा ज़रूरी है कि अमन के जो लोग हैं, जो देश में और दुनिया में शांति चाहते हैं, वे शक्तियां कैसे आगे बढ़ें, यही संदेश 2022 को 2021 दे सकता है। शुक्रिया।